हाय स्टूडेंट्स, मैं अश्विन। नॉन फिनाइट वर्ब्स तीन पार्ट्स में है। पहला पार्ट है इन्फिनेटिव, दूसरा पार्ट है पार्टिसिपल और तीसरा पार्ट है जीरंड। आज हम जीरंड पे ही बेस्ड तमाम अच्छे सेंटेंसेस को अटेम्प्ट करेंगे, आपके सामने सॉल्व करेंगे। जीरंड पे बेस्ड क्वेश्चंस दो टाइप के होते हैं। एक तो टाइप है वो जिस पे रूल्स अप्लाई हो जाते हैं कि इन वर्ड्स के साथ, इन फ्रेजेस के साथ, इन वर्ब्स के बाद जीरंड आता है। For example look forward to के बाद जीरंड मिल जाएगा, बिजी के बाद जीरंड मिल जाएगा, अवॉइड है, माइंड है, डिनाई है, कंटिन्यू है, एंजॉय है, इन सब के बाद जीरंड आ जाएगा। तो एक ये कैटेगरी है क्वेश्चंस की। ये कैटेगरी ऑफ क्वेश्चंस इजी ही मानी जाती है, इसलिए क्योंकि अगर आपको रूल्स मालूम है तो आप इजीली अटेम्प्ट कर सकते हैं। सेकेंड टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो है कॉन्सेप्ट बेस्ड। इसमें कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है। इस पे आप, इसमें आपको इस बात को अच्छे से ऑब्जर्व करना होता है कि ये जगह जीरंड की होनी चाहिए, यहाँ पर वर्ब को अपनी आईएनजी फॉर्म में आना चाहिए, इधर सिंगुलर सब्जेक्ट बनेगा तो इधर सिंगुलर वर्ब होनी चाहिए। अभी जो मैं बातें बोल रहा हूँ, अभी हम जब क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे तो आपको भी ये बातें समझ में आ जाएंगी। चलिए सेशन को शुरू करते हैं। जिन हम सेंटेंसेस को अटेम्प्ट करेंगे वो सेंटेंसेस मेरे नोट्स में भी हैं, साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी अवेलेबल है। टेलीग्राम चैनल का नाम है अश्विन क्लासेस, आप सब जानते ही होंगे। चलिए सेशन को शुरू कर देते हैं। देखिए लिखा हुआ नॉन फिनाइट जीरंड वर्कशीट टू, इसका नाम इसलिए है कि पहले पार्ट को मैं इन्फिनेटिव बोलता हूं, दूसरे को जीरंड और तीसरे को पार्टिसिपल। तो जब आप पार्टिसिपल के क्वेश्चंस देखेंगे जो कि इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा जिस प्लेलिस्ट में आपको जीरंड मिल रहा है, तो उसके आगे वर्कशीट नंबर थ्री होगा। आइए सेशन को शुरू करते हैं। फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड, ये तीन सेंटेंसेस हैं, इनको फटाफट सॉल्व करते हैं। सेकंड नंबर के सेंटेंस से शुरू करते हैं क्योंकि फर्स्ट सेंटेंस ज्यादा टफ है तो शुरुआत थोड़ी सी हल्की रख लेते हैं। Democracy is all about accommodating divergent views. मालूम होना चाहिए आपको कि प्रेपोजिशन के बाद जीरंड का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि वर्ब की आईएनजी फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। जीरंड जो कि वर्ब की आईएनजी फॉर्म से बनता है, हिंदी में वर्ब नानी ने बोलती है। जिन भी स्टूडेंट्स को इसमें कंफ्यूजन हो कि वर्ब की आईएनजी फॉर्म जीरंड है कैसे जानेंगे, या प्रेजेंट पार्टिसिपल है ये बातें कैसे जानेंगे, तो एक तो तरीका ये है कि वर्ब की आईएनजी फॉर्म अगर जीरंड है तो वो बोलेगी ना नी ने, और अगर वो पार्टिसिपल है तो वो सिंपली रहा रही रहे ही बोलेगी। मैं एक एग्जाम्पल के माध्यम से भी बता सकता हूं आपको, आइए बता देता हूं। जैसे कलर चेंज करना पड़ेगा मुझे।
जैसे you should quit smoking, first sentence, और second why are you smoking here, what are you reading, एक और I love reading fictions. Fictions मतलब काल्पनिक कहानी। ठीक, ये चार सेंटेंसेस मैंने इसमें रखे हैं आपके लिए। आइए देखते हैं। ये स्मोकिंग और ये स्मोकिंग दोनों के चेहरे सेम है। ये रीडिंग और इस रीडिंग के भी चेहरे सेम है, पर तरीके अलग हैं। इसकी हिंदी है कि तुम्हें धूम्रपान करना छोड़ देना चाहिए। इसमें वर्ब बोल रही है ना नी ने, तुम्हें धूम्रपान करना छोड़ देना चाहिए। और इस सेंटेंस की वर्ब बोल रही तुमको कोई और जगह नहीं मिली, यहाँ क्यों बीड़ी पी रहे हो, यहाँ क्यों सिगरेट पी रहे हो। तो यहाँ सिगरेट पी रहे हो, ये रहा रही रहे बोल रहा है। तो ये जो ना नी ने बोल रहा है इसी को हम कहेंगे जीरंड, और जो रहा रही रहे बोल रहा है इसी को हम कह देंगे चाहे तो वर्ब चाहे तो प्रेजेंट पार्टिसिपल। ये देखिए क्या पढ़ रहे हो तुम, क्या पढ़ रहे हो, तो ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है सर। और इसमें कहा जा रहा है कि मुझे काल्पनिक कहानियां पढ़ना पसंद है, पढ़ना, तो ये क्या हो जाएगा, जीरंड हो जाएगा। मुझे उम्मीद है जरूर समझ में आया होगा आप सभी को। आइए सेंटेंसेस पे आ जाते हैं। डेमोक्रेसी इज ऑल अबाउट, ये अबाउट एक प्रेपोजिशन है, जानते हैं आप, अबाउट एक प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन के बाद आईएनजी फॉर्म वर्ब की आती है, या यूं कहिए जीरंड आता है। तो अकोमोडेटिंग क्या है, जीरंड हो गया। लोकतंत्र का मतलब ही है कि भिन्न भिन्न विचारों को सम्मिलित किया जाए, अकोमोडेट किया जाए एंड और उसके साथ ही साथ आम सहमति को बनाया जाए। यहाँ पे जो रीच लिखा है इसे रीच ना होकर के रीचिंग होना चाहिए। क्यों ये बात मैं कह रहा हूं, देखिएगा ध्यान से। दो बातें यहाँ पर कही जा रही, एक कि ये करना और दूसरा कि ये करना। ध्यान से देखिए, दोनों के बीच में एंड भी लगा है। तो एक नियम है कि जब दो कनेक्टर्स, जब कोई कनेक्टर आ रहा हो तो कनेक्टर के पहले और उसके बाद का स्ट्रक्चर सेम होना चाहिए। जैसे आपने पढ़ा है डू और डाई, क्यों है ऐसा कि इधर जब we one है तो इधर भी we one है? इसीलिए क्योंकि और एक कनेक्टर है और कनेक्टर के पहले और बाद दोनों तरफ सेम चेहरा होना चाहिए। अगर ये डेड हो जाए तो वो डाइड हो जाएगा, अगर ये डूइंग हो जाए तो वो डाइंग हो जाएगा, ठीक है ना। तो चूंकि अबाउट एक प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद जीरंड आता है। अब एंड से जब दूसरी बात जोड़ी गई तब नियम आएगा कि जैसा ही स्ट्रक्चर एंड के पहले है वैसा ही स्ट्रक्चर एंड के बाद होना चाहिए। ये फर्स्ट सेंटेंस अपने आप में एक बहुत ही शानदार सेंटेंस है, आइए इसे सॉल्व करते हैं। The challenges on the economy front for the government are stiff. Stiff का मतलब होता है बहुत ही सख्त, जिसको कह सकते हैं बहुत ही हार्ड, मुश्किल। देखिए ना, एक फ्रेज भी होती है स्टिफ नेक्ड, एक अकड़ू व्यक्ति को बोलते हैं स्टिफ नेक्ड, जो अपनी गर्दन को टस से मस नहीं करना चाहता, स्टिफ नेक्ड हो जाता है। कहा जा रहा है कि सरकार के सामने अर्थव्यवस्था के मोर्चे पर तमाम प्रकार की चुनौतियां हैं। आर स्टिफ एंड, एंड के बाद एक नया सेंटेंस आ गया। ये सच है क्योंकि आप चाहें तो स्टिफ पे जाके रोक सकते हैं, वहीं फुल स्टॉप लगा दीजिए। कैसे? सरकार के सामने अर्थव्यवस्था के मोर्चे पर बहुत सारी चुनौतियां हैं, काम खत्म। लेकिन आपने एंड से कुछ और लिखा, तब आप लॉजिक लगाएंगे कि एक सेंटेंस बना रहे हैं। ध्यान से देखिएगा सर, आपने एक सेंटेंस की शुरुआत ऐसे करी, get growth back on the track, इसके बाद फिर से वर्ब लगाई। अब मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं सर, ट्रिक कॉन्सेप्ट भी बताऊंगा। जैसे वर्ब लिखी आपने इज, एम, आर या जो भी लिखी, इस तरफ फिर से वर्ब आपको दिख रही है, ये देखिए ना, ये इज वर्ब है और ये देखिए गेट यहां भी वर्ब है। तो जब इधर वर्ब लिखी है is, am, are, has, have, was, were, या कभी-कभी, अ, कोई मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, इस तरीके से भी, तो इधर वाली जो वर्ब है उसको आपको आईएनजी फॉर्म में रखना चाहिए, उसे जीरंड बनाना चाहिए, क्योंकि वो सब्जेक्ट का काम करेगी। जब ये वर्ब है तो ये वाली वर्ब हो जाएगी सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट में नाउन या प्रोनाउन आता है। अगर वर्ब आएगी सब्जेक्ट में तो वो इन्फिनेटिव या जीरंड बन के आएगी, क्योंकि तभी उसे भी नाउन या प्रोनाउन कहा जाएगा, ठीक है ना। तो ये गेटिंग हो जाएगा, क्या हो जाएगा? गेटिंग हो जाएगा। एक और तरीका है, get growth back on the track को ध्यान से पढ़िए तो ये एक इंपेरेटिव सेंटेंस लगेगा। हाँ, क्योंकि जब कोई सेंटेंस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू हो तो उसे इंपेरेटिव भी तो बोलेंगे। जैसे sit down, get out, get out, get verb है, sit down, go away, go verb है, ओपन योर माउथ, ओपन एक वर्ब है। इंपेरेटिव सेंटेंसेस, ऐसा करो, ऐसा करो। तो get growth back on the track का मतलब हो जाएगा विकास को या तरक्की को पटरी पर लाओ, लाओ, ऐसा करो तो लाओ, लाना नहीं होगा, लाओ। अब लिखा है is a long haul project. Long haul project मतलब मुश्किल काम, एक मुश्किल काम, और इसकी हिंदी है, है अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाओ एक मुश्किल काम है। अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाओ एक मुश्किल काम है। ये कोई भाषा नहीं हुई। होना चाहिए कि अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाना एक मुश्किल काम है, और जैसे ही आपने लाना बोला, नानी ने आते ही जीरंड जिंदा हो जाएगा, इन्फिनेटिव जिंदा हो जाएगा। तो आप इसे गेटिंग करिए, हाँ आप चाहें तो टू गेट भी कर सकते हैं, समझ रहे हैं ना। लेकिन हमेशा से ये देखा गया है कि सब्जेक्ट की भूमिका में जीरंड बेहतर है इन्फिनेटिव से, तभी तो smoking is injurious to health बोलते हैं, टू स्मोक कहाँ बोलते हैं। इसको देखिए, टैकलिंग टीबी इन इंडिया, ध्यान से देखिए सर, ये वर्ब है रिक्वायर, और ये देखिए वर्ब के बाएं हाथ पे सब्जेक्ट हुआ। Tackling TB in India requires, requires verb है तो वर्ब के बाएं हाथ पे सब्जेक्ट हुआ। ध्यान से देखिए इस सब्जेक्ट में टैकल वर्ब की आईएनजी फॉर्म आई है, सब्जेक्ट में जीरंड आया है। ये रिक्वायर्स वर्ब है, उधर सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट में जीरंड आया है, समझ रहे हैं ना। So tackling TB in India requires both, फिर से देखिएगा बोथ, बोथ से फिर से दो बातें आएंगी, आएंगी दोनों के बीच में कनेक्टर भी एंड लगेगा अगर लगाया जाएगा तो। ये देखिए लगाया भी गया। नियम कौन सा चलेगा कि दोनों ही स्ट्रक्चर्स एक जैसे होने चाहिए। ये देखिए both strengthening the public sector, देखिए यहां पर स्ट्रेंथन की आईएनजी फॉर्म लगाई गई है, तो एंड के बाद ये टू एंगेज क्यों आएगा, एंगेज की भी आईएनजी फॉर्म आनी चाहिए, तो टू एंगेज की जगह एंगेजिंग कर दीजिए, सिर्फ एंगेज की जगह नहीं, टू एंगेज की जगह। सर जब इन्फिनेटिव हटता है तो पूरा हटेगा, सिर्फ we one ही नहीं, टू भी उसके साथ हट जाएगा और पूरे की जगह जीरंड आ जाएगा। सही sentence, both strengthening the public sector and engaging the private sector. TB को रोकने के लिए आवश्यक है हिंदुस्तान में कि पब्लिक सेक्टर को मजबूत बनाया जाए, साथ ही साथ प्राइवेट सेक्टर की भागीदारी को सुनिश्चित किया जाए। अब आगे के सेंटेंसेस ज्यादा समय नहीं लेंगे क्योंकि पहली स्लाइड में कॉन्सेप्ट बहुत सारा मैंने आपको सिखा दिया है, अब थोड़ा सा तेजी आ सकती है। ये देखिए, he is addicted to every bad habit. तमाम स्टूडेंट्स को ये मालूम है कि एडिक्टेड टू के बाद जीरंड आता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये जो आता है इसके बाद ये, उसके बाद ये, उसकी एक शर्त होती। शर्त ये है कि एडिक्टेड टू के बाद अगर वर्ब आएगी तो जीरंड होगा, और मान लो वर्ब ही नहीं है तो काहे का जीरंड। जैसे यहां पर वर्ब है ही नहीं, एवरी बैड हैबिट, तो कोई बात नहीं।
अब ये ना कहना जीरंड ही होना चाहिए, जब वर्ब हो तो जीरंड हो। उसके भीतर दुनिया की सब लतें हैं, उसके अंदर सब बुराइयों की का एडिक्शन है, एक्सेप्ट। क्या आप जानते हैं कि एक्सेप्ट एक प्रेपोजिशन है? अगर नहीं तो आप फंसे हुए हैं, अगर हाँ तो आप जान रहे हैं क्या होगा। अभी अभी बताया कि प्रेपोजिशन के बाद जीरंड आता है, तो एक्सेप्ट के बाद जो टू ड्रिंकिंग है, पूरे टू ड्रिंक को हटा करके क्या कर दीजिए, ड्रिंकिंग कर दीजिए। एक्सेप्ट ड्रिंकिंग, टू ड्रिंक के प्लेस पे ड्रिंकिंग। बहुत बढ़िया सेंटेंस है सर, बहुत बढ़िया जानदार सेंटेंस है सर। आप इसे मतलब इंपॉर्टेंट कंसीडर करिए, इतना बढ़िया सेंटेंस है, मजेदार कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेगा। ओ, कुछ प्रॉब्लम हो रही है शायद, अच्छा ठीक है। The thing most of us hate, हम में से तमाम लोग जिन चीजों को बिल्कुल नहीं पसंद करते, मोर देन एनीथिंग एल्स, हम में से तमाम लोग बहुत सी, एक ऐसी चीज जो हम में से तमाम लोग बहुत ज्यादा हेट करते हैं, जिसे या नफरत करते हैं, पसंद नहीं करते हैं, वो क्या है? एज है। अब ध्यान से देखिए सर, ये जो एज है ना, ये दा थिंग की वर्ब है। आपका ये सोचना, देखिए क्या बताऊं मैं, इसके बाद वेकिंग लगेगा, सोचना तो सही है कि is am are was were के बाद वर्ब है तो आईएनजी फॉर्म में है, लेकिन ये मानना कि इज हेल्पिंग वर्ब और वेकिंग मेन वर्ब, ये गलत है सर। इज हेल्पिंग वर्ब और वेकिंग मेन वर्ब गलत। इस इज वेकिंग में वेकिंग के हिंदी जग रहा, जग रही, जग रहा नहीं है, या जाग रहा, जाग रही, जाग रहे नहीं है। जागना हिंदी है, क्या हिंदी है? जागना। इमेजिन करो ये पर्टिकुलर सेंटेंस एग्जाम में आप क्या है और वेकिंग को अंडरलाइन करके दिया गया हो, बस पूछा जाए बताइए क्या है, एक ऑप्शन हो वर्ब का, एक ऑप्शन हो नाउन का। सोचो, एक ऑप्शन हो वर्ब का, एक ऑप्शन हो नाउन का। इक्का दुक्का स्टूडेंट ऐसे हैं जो कहेंगे नाउन है, जीरंड नाउन ही तो है। अगर प्रेजेंट पार्टिसिपल और जीरंड जैसे लिख के पूछा जाए तो फिर भी दिमाग लग सकता है, लेकिन अगर पूछ लिया जाए वर्ब है या नाउन तो दो तिहाई आबादी जो है वर्ब ही बोलेगी, जबकि ये नाउन है। इज वेकिंग आपकी हिंदी जाग रहा है ही नहीं। लिखा हम में से तमाम लोग जिस बात को बिल्कुल नहीं पसंद करते वो बात है क्या? सवेरे जल्दी उठना। हम में से तमाम लोगों को जो चीज नहीं पसंद है वो है, वो है क्या? सुबह जल्दी उठना, सुबह जल्दी उठना ना। तो ये जीरंड है सर। आप चाहें तो इसे इन्फिनेटिव भी बना सकते हैं, इज टू वेक अप कर सकते हैं, उसमें कोई प्रतिबंध नहीं है। आप जीरंड भी बना सकते हैं। और प्लीज कोई ये ना पूछे दोनों ऑप्शन में दिए क्यों सर, दो सही लोगों को गलत ठहराने की क्या जरूरत है? आपका विचार भी सही, मेरा विचार भी सही है, तो अब इसमें ये सवाल कहां से आ जाता है कि किसी एक ही को चुनना है? पेपर में एक ही चीज पूछी जाएगी, या तो वेकिंग अप या टू वेक अप।
You should have used the money to pay your debts. आपको पैसे का इस्तेमाल अपने कर्ज को उतारने के लिए करना चाहिए था। इंस्टेड ऑफ, फिर से वही नेचर, इंस्टेड ऑफ एक प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद जीरंड आता है, तो बाई की जगह पर क्या आ जाएगा, बाइंग हो जाएगा। हिंदी भी यही है कि नानी ने आएगा हिंदी में, कैसे, तुम्हें इस पैसे का इस्तेमाल अपने कर्ज को उतारने में करना चाहिए था, ना कि एक नई मोटरसाइकिल खरीदने में, या एक नई मोटरसाइकिल खरीदने के बजाय ऐसा करना चाहिए था। ये भी एक अच्छा सेंटेंस है, एक रूल है जीरंड में कि पसेसिव एडजेक्टिव होता है, my, your, his, her, him, him तो नहीं, his, my, your, his, her, our, their, ये सब पसेसिव एडजेक्टिव्स होते हैं। नाउन को ले लो तो जैसे राम्स हो गया, नेहाज हो गया, श्याम्स हो गया, राहुल्स हो गया। तो रूल है कि अगर पसेसिव एडजेक्टिव दिया हो और उसके बाद वर्ब आए तो उस वर्ब को जीरंड बनना चाहिए। Her mother does not approve of her to go, ये जो हर है इसे आप पसेसिव एडजेक्टिव मानिए, शी का पसेसिव एडजेक्टिव हर ही तो होगा, तो हर के बाद ये जो टू गो लिखा है इसे क्या करना चाहिए आपको, गोइंग कर देना चाहिए। क्या करना चाहिए, गोइंग करना चाहिए। हाँ, आपने सारे कॉन्सेप्ट्स अगर पढ़ रखे हैं जीरंड के तो कैसे परेशानी होगी, बिल्कुल नहीं परेशानी होगी। आप मेरे से पढ़ चुके हैं तो मैंने आपको सब कुछ पढ़ा ही रखा है, तो फिर क्यों परेशानी होगी। हाँ, मेरे से नहीं पढ़े तो आवश्यक है कि आप किसी भी और टीचर से ढंग से पढ़े हो, किसी बुक से ढंग से पढ़े हो, तो भी आप इन क्वेश्चंस को समझ सकते हैं, अटेम्प्ट कर सकते हैं। बाद में बताइएगा सेशन के एंड में कैसा लगा। The lawyer asked if it was worth, pure rule based, बिल्कुल सिंपल है। क्या वर्थ के बाद जीरंड आता है, जीरंड आता है, तो वर्थ के बाद जब जीरंड आता है तो टू टेक की जगह क्या हो जाना चाहिए, टेकिंग होना चाहिए। लॉयर ने ये बात पूछी कि ये जो केस है क्या ये कोर्ट ले जाने लायक है। Hemant went to Bengaluru with a view to, with a view to के बाद जीरंड आता है। विद अ व्यू टू एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है कि उम्मीद में या के इरादे से, के उद्देश्य से। तो स्टार्ट की जगह पर क्या लगाना चाहिए हमको, स्टार्टिंग लगाना चाहिए। हेमंत बैंगलोर गया था अपने बिजनेस को वहां शुरू करने के इरादे से। आई वुड प्रेफर, प्रेफर को लेकर एक तो मैंने शॉर्ट वीडियो में 10-11 मिनट का वीडियो भी अपलोड कर रखा है कि प्रेफर के साथ कब इन्फिनेटिव आता है, कब जीरंड आता है, क्या तमाशा है प्रेफर का। ठीक, ये दोनों ही सेंटेंसेस प्रेफर के हैं और प्रेफर के टोटल में तीन रूल हैं, दो रूल पे बेस्ड हैं ये सेंटेंसेस। ध्यान से देखिए, प्रेफर के बाद यहाँ पर इन्फिनेटिव आ गया, आ गया ना सर। प्रेफर का मतलब है प्राथमिकता देना। आप प्रेफर का इस्तेमाल जब करेंगे तो दो चीजें आ ही जाएंगी, जैसे क्या लेंगे सर, चाय या कॉफी। पेन से लिखोगे कि पेंसिल से लिखोगे, तो पेंसिल प्रेफर करी, पेन नहीं प्रेफर किया।
तो प्रेफर के बाद जब इधर इन्फिनेटिव आ गया है, क्या आ गया? इन्फिनेटिव, तो आगे कनेक्टर के रूप में रादर दैन लगेगा और रादर दैन के बाद फिर लगेगा बेयर इन्फिनेटिव। बेयर इन्फिनेटिव का मतलब है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो इंटरवीन, इंटरवीन और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के पहले टू ना लगा हो तो इस टू को हम हटा देंगे। मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव का रूल लग जाएगा कि रादर दैन के पहले जो इन्फिनेटिव है वो टू लगाए हुए है और जो रादर दैन के बाद का इन्फिनेटिव है वो बेयर फॉर्म में है। मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव का कॉन्सेप्ट भी मैंने Short Videos में पढ़ा रखा, आप यूट्यूब चैनल पे जाइए तो वहाँ Short Videos में आपको मर्जिंग ऑफ इन्फिनेटिव मिलेगा, समझ रहे हैं ना? हाँ, उधर मिलेगा, एक प्लेलिस्ट है ग्रामर के नाम से, तो most important concepts of grammar, तो वहां भी आपको मिल जाएगा। मैंने उस वीडियो को दोनों प्लेलिस्ट में डाल रखा है। तो इधर इन्फिनेटिव है, इधर कनेक्ट है, इधर बेयर इन्फिनेटिव आ जाएगा। दूसरा रूल है कि कनेक्टर को टू ही रहने दीजिए, कनेक्टर को टू ही रहने दीजिए, इधर और उधर दोनों तरफ जीरंड लगा लीजिए। इधर देखिए कनेक्टर टू है, टू के पहले स्टे की आईएनजी फॉर्म है, इधर इस कनेक्टर के बाद भी इंटरवीन की आईएनजी फॉर्म आ जाए। ये कॉन्सेप्ट, ठीक। कनेक्टर के पहले भी जीरंड, कनेक्टर के बाद भी जीरंड, या कनेक्टर के पहले इन्फिनेटिव तो बाद में बेयर इन्फिनेटिव। जब बेयर इन्फिनेटिव आना होता है तो हम रादर दैन लगाते हैं कनेक्टर में, और जब जीरंड आना होता है तो फिर से हम क्या लगाते हैं, टू लगाते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखिएगा। मैंने अभी शुरू में एक बात बताई थी कि जैसे वर्ब दी है इधर और फिर से इधर वर्ब दी है, तो जब ये वर्ब मेन वर्ब कही जाएगी तो इधर की वर्ब सब्जेक्ट का हिस्सा बन जाएगी और सब्जेक्ट में नाउन या तो प्रोनाउन आता है, तो इधर की वर्ब आईएनजी में तब्दील हो जाएगी ताकि जीरंड बन जाए, जीरंड बन जाएगी तो नाउन बन जाएगी और नाउन बन जाएगी तो सब्जेक्ट बन जाएगी। यहां भी यही हुआ, एंड्स अप एक वर्ब है। देखिए जब आप इन सेंटेंसेस को देख रहे हैं स्क्रीन पे तो आप वीडियो को रोक भी सकते हैं थोड़ा सा। कैसे? सारे सेंटेंसेस स्क्रीन पे आ गए, वीडियो का आपने दो मिनट के लिए पॉज कर दिया, सारे सेंटेंसेस एक बार खुद से देख लिए, फिर उसके बाद वीडियो को ऑन किया और देखा कि क्या क्या लॉजिक बताया गया। तो एंड अप वर्ब है, एक और रूल है, तो यहां पूछा नहीं गया, एंड अप के बाद भी जीरंड आता और ये दिया हुआ यहां पर देखिए दिया है, पूछा ही नहीं गया, अगर पूछा गया होता तो बताते। अच्छा, तो इधर जो डिबेट है ना, इसे डिबेटिंग होना चाहिए, डिबेटिंग नेशनलिज्म, सुन रहे हैं, डिबेटिंग वर्ब की आईएनजी फॉर्म। या तो एक और तरीका है, डिबेट को आप ना नाउन मानो प्योर, हम तो वर्ब माने तो हमने वर्ब की आईएनजी फॉर्म लिखी क्योंकि सब्जेक्ट में जीरंड आ सकता है, सीधे वर्ब आएगी नहीं। या तो भाई इसे हम नाउन मान ले, क्या मान ले, डिबेट को नाउन मान ले, डिबेट को नाउन मान ले, तो ऐसे हो जाएगा डिबेट ऑन नेशनलिज्म, ऐसे कर दीजिए।
डिबेट ऑन नेशनलिज्म होता है ऐसा, जैसे ये देखिए यूज वर्ब भी है नाउन भी है। नाउन मान लो तो लिख लो use of money, use of money. Verb मान लो तो लिख लो सर यूजिंग मनी, पैसे का प्रयोग, पैसे को प्रयोग करना। यूज को वर्ब मान लो तो फिर यूजिंग मनी बोलो, ठीक है ना। हाँ, using money recklessly carelessly is not good, या use of money in in waste manner is not good. तो वर्ब माना तो यूजिंग मनी, नाउन माना तो यूज ऑफ मनी हो गया। वैसे आप डिबेट को नाउन मान लो, डिबेट मतलब चर्चा, डिबेट मतलब ही चर्चा करना भी होता है। तो वर्ब अगर मानो तो डिबेटिंग लगा के नेशनलिज्म लिखो, नाउन मानो तो डिबेट ऑन नेशनलिज्म लिख लो। थर्टीन देखिए, डिस्पाइट सीवियर रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, मतलब एक व्यक्ति को सांस लेने में बड़ी समस्याएं हैं, इसके बावजूद भी is not willing to give up. क्या आप जानते हैं कि गिव अप के बाद भी जीरंड आता है? गिव अप त्याग देना, इसके बाद भी क्या आता है? जीरंड आता है। ये देखिए गिव अप लिखा है, टू स्मोक को हटा दीजिए और क्या कर दीजिए, स्मोकिंग कर दीजिए। लिखा हुआ है कि सांस लेने में बड़ी समस्याएं हैं, इसके बावजूद भी वो व्यक्ति धूम्रपान करना नहीं छोड़ना चाहता, गिव अप छोड़ देना। तमाम सेंटेंसेस जो रूल बेस्ड है, देखिए ये सेंटेंस रूल बेस्ड नहीं था, कॉन्सेप्ट बेस्ड था, तो आपको अभी तक हो सकता कुछ कम समझ में आ रहा हो, कम कम भरोसा हुआ हो, इधर कम भरोसा हो सकता हुआ, ये ये आ गया कि गिव अप के बाद जीरंड आता, लगा दिया। अब ये भी आ जाएगा, इट इज नो यूज के बाद भी जीरंड आता, रूल है सर। ये जो रूल्स है मैं अपने क्लासरूम में तो पढ़ाता ही हूँ, साथ ही साथ जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी एक पीडीएफ फाइल पड़ी है, words and phrases followed by gerund, देख लीजिएगा, सब मिलेगा उसमें, एग्जाम्पल के साथ मिलेगा। तो टू रिग्रेट पूरे की जगह पर आपको क्या करना चाहिए, रिग्रेटिंग करना चाहिए, ठीक। अब अफसोस करने का कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि पहले तुमने उसको वैल्यू दी नहीं। एंजॉय, ये लीजिए, एंजॉय के बाद जीरंड आता है, क्या आता है, जीरंड आता है, इसीलिए प्लेइंग करना चाहिए। वी एंजॉय प्लेइंग। एंजॉय एक बहुत ही शानदार वर्ब है, शानदार वर्ब। इस एंजॉय की कहानी दो तीन हिस्सों में है, यहाँ तो उतनी बात नहीं बताई जाएगी क्योंकि जीरंड से संबंधित कन्वर्सेशन होगा बस। लेकिन एंजॉय एक एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, वर्ब है, इस ये बहुत विस्तृत है एक तरीके से, इसीलिए मैंने एंजॉय वर्ब को पढ़ाया है डिटेल में Short Videos में, देख लीजिएगा वीडियो में मैंने एंजॉय वर्ब को पढ़ाया है। We enjoy playing card sometimes, कभी कभी हम ना पत्ते खेलते हैं। ये देखिए बहुत बढ़िया सेंटेंस है, बहुत ही बढ़िया जिसको कहते हैं, बहुत शानदार। ये देखिएगा ध्यान से, ये देखिए वर्ब, वर्ब, तो जब ये वर्ब तो ये पूरा हिस्सा क्या है, सब्जेक्ट। और इस बार देखिए कोई गड़बड़ी नहीं करेगी, इस बार लिखा गया राइटिंग। सबसे पहले सेंटेंस में गेट लगा दिया था, जबकि आगे वहां भी वर्ब थी। हम्म, यहां देखिए ठीक लिखा हुआ, इस वर्ब है, इधर राइट की आईएनजी फॉर्म है, इधर।
As much an achievement as, देखिए एज, एज या दैन ये सब कंपैरिजन के लिए इस्तेमाल होते हैं। As as, so as, then ये सब कंपैरिजन के लिए। और जब हम कंपैरिजन कर रहे हैं तो हमें ध्यान रखना होता है कि मेकअप दोनों तरफ एक जैसा हो। डू और डाई भूल गए आप? हाँ, तो जैसे इधर लिखा है राइट की आईएनजी फॉर्म, तो एज के बाद जो टू फिनिश लिखा है, क्या लिखा है ये टू फिनिश, इस पूरे टू फिनिश की जगह, ये पूरा टू फिनिश की जगह पर क्या कर दीजिए, फिनिशिंग कर दीजिए। क्या कर दीजिए, फिनिशिंग, टू फिनिश पूरे की जगह। हाँ, यहाँ पे दो अलग-अलग गतिविधियों को की तुलना हो रही। एक तरफ है एक सुंदर सा 14 लाइन का सॉनेट लिखना, एक दूसरी तरफ है एक बड़ा सा 400 पन्ने का नॉवेल फिनिश करना या लिखना। तो एक सोनेट, सॉनेट लिखना वो भी उतना ही बड़ा अचीवमेंट है जितना बड़ा अचीवमेंट है एक 400 पन्ने की किताब लिखना, लिखना, लिखना। तो जीरंड या इन्फिनेटिव ही आता, इन्फिनेटिव दिया था फिर भी हटाया क्योंकि मैचिंग का रूल था। जब इधर जीरंड आया है तो उधर भी क्या आएगा, जीरंड आ जाएगा। या तो इधर इन्फिनेटिव होता तो देखा जाता, वो है नहीं। A few colleagues objected to my promoting. बहुत शानदार सेंटेंस है सर, बहुत शानदार। <laughs> ये सेंटेंस अगर स्पॉटिंग एरर में पूछा जाए तो आपको ये तो इशारा मिल सकता है कि क्या यहाँ पे गलत है, लेकिन आप संभवतः ये नहीं जान पाओगे कि वो सही कैसे होगा। चाहे देखिए सिक्स, माय गॉड, हम्म, देखिए वो रूल है ना कि पॉसेसिव एडजेक्टिव के बाद जीरंड आता है, माई प्रमोटिंग ठीक लिखा है, वो रूल अप्लाई हुआ है। लेकिन आपको ये समझना होगा कि पॉसेसिव एडजेक्टिव के बाद जीरंड आता है, लेकिन अगर हमें पैसिव फॉर्म चाहिए हो जीरंड की तो पॉसेसिव एडजेक्टिव के बाद पैसिव में आना हो तो ये माई प्रमोटिंग ना हो करके तब, तब माई प्रमोटिंग ना हो करके हो जाएगा माई बीइंग प्रमोटेड। क्या हो जाएगा, my being promoted. ING form का पैसिव बीइंग लगा के बनता है तो माई बीइंग प्रमोटेड हो जाएगा। ऐसा लेकिन होगा क्यों? ऐसा इसलिए होगा कि प्रमोट एक ट्रांजिटिव वर्ब है। अब ट्रांजिटिव वर्ब अगर आप एक्टिव में लिख रहे हैं तो उसके बाद फिर ऑब्जेक्ट लिखना चाहिए आपको, वो ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिखा भी नहीं। और बुद्धि लगाइए सर, क्या बुद्धि लगाइए कि जैसे मेरे कुछ कॉलीग्स ने विरोध किया, ऑब्जेक्ट किया, तो मेरे कुछ कॉलीग्स ने विरोध किया, किसका विरोध किया होगा? मेरे प्रमोट करने का। तो क्या मैंने प्रमोट किया है? वो तो मेरे कॉलीग्स हैं तो उन्होंने विरोध किया है, तो क्या मैंने प्रमोट किया है? नहीं सर, मुझे प्रमोट किया गया होगा, मुझे, अ, मैनेजर से सीनियर मैनेजर बना दिया गया होगा, उसका उन्होंने विरोध किया होगा। ये जो माई है यानी कि मेरी बात हो रही जिसके माध्यम से प्रमोट वर्ब के लिए ये माई के भीतर का व्यक्ति ऑब्जेक्ट है सर।
माई जिस व्यक्ति की बात कर रहा है वो व्यक्ति प्रमोट के लिए ऑब्जेक्ट है, उस व्यक्ति ने नहीं प्रमोट किया है बल्कि उस व्यक्ति को प्रमोट किया गया है। तो, तो जब ऑब्जेक्ट से रिलेशन है तो पैसिव में वर्ब होनी चाहिए। बढ़िया सेंटेंस है सर, बढ़िया बढ़िया। इसीलिए कहा जाता है कि अच्छा पढ़ना बहुत जरूरी है। द मिनिस्टर अवॉइडेड, सिंपल सा लॉजिक है कि अवॉइड के बाद जीरंड आता है, अवॉइड के बाद जीरंड आता है, तो कुछ नहीं करना सर, अवॉइडेड आंसरिंग कर देना है। अगला, people of this country are looking forward to, simple सा रूल है यहाँ पर भी। लुक फॉरवर्ड टू एक फ्रेज है, इडियम में भी आती है ये फ्रेज, इसका मतलब होता है उम्मीद करना। लुक फॉरवर्ड टू के बाद भी जीरंड आता है तो सी की जगह सीइंग करिए। यहाँ इस बात का ध्यान रखिएगा कि टू रहेगा, टू नहीं जाएगा। लुक फॉरवर्ड टू पूरा रहेगा, आगे केवल वर्ब जीरंड बन जाएगी। इसको देखिए, with a view to, same concept इधर भी, विद अ व्यू टू के बाद भी जीरंड आता है कि इरादे से इसका मीनिंग है, तो सर्व की जगह पर क्या हो जाएगा, सर्विंग हो जाएगा। समाज की सेवा करने के इरादे से उसने ऑप्ट फॉर किया, मतलब चूज किया पत्रकारिता को। थोड़ा सा इन्वर्टर सही कर दूं मैं, आइए कंटिन्यू करते हैं, वरना ऐसे बोलता ही रहेगा। लाइक, लाइक के बाद भी जीरंड आता है सर, तो रीडिंग करिए सर, रीड या टू रीड सब गलत है। मेरे सिस्टर को क्राइम नॉवेल्स पढ़ना पसंद है। वी कुड नॉट हेल्प, एक फ्रेज होती कैन नॉट हेल्प और कुड नॉट हेल्प, ये हेल्प वाली हेल्प से अलग है, आई कांट हेल्प यू वाले से अलग है। Can not help, could not help का मतलब है रोक ना पाना, रह ना पाना, या रह नहीं पाया, रोक नहीं पाया, ये मीनिंग है। तो कुड नॉट हेल्प के बाद भी क्या आता है, जीरंड आता है। क्या आता है, जीरंड आता है, लाफिंग, ओह टू लाफिंग नहीं सर, सीधे आता है, है ना, ना बेयर इन्फिनेटिव, ना इन्फिनेटिव, ना टू लगा के जीरंड, सीधे जीरंड आता है। ये लिखा है कि वो कहानी सुनकर मेरी हंसी नहीं रुकी, मैं रोक नहीं पाया अपनी हंसी को। कैन नॉट हेल्प रोक नहीं पाता या रोक नहीं पाना, और कुड नॉट हेल्प रोक नहीं पाया, ये मीनिंग है। I remember, I remember, sir remember के बाद भी जीरंड आता है। रूल ये है कि रिमेंबर के बाद क्या करते हैं हम, जीरंड लगाते हैं। जब रिमेंबर के बाद हम जीरंड लगाते हैं तो टू मीट गलत है, क्या होना चाहिए सर, सीधे सीधे मीटिंग हो जाना चाहिए। मुझे याद है कि मैं तुमसे मिला था, कब मिला था, पांच साल पहले। आपने इस चीज को गौर किया कि जहां जहां पर रूल बेस्ड सेंटेंसेस है मैं टाइम नहीं दे रहा हूं, मैं क्यों दूंगा, क्योंकि वो तो सीधे रूल पे ही बेस्ड है।
आपने रूल पढ़ रखे हैं, मेरे से पढ़ रखे हो, दूसरे टीचर से पढ़ रखे हो, क्योंकि एक्सरसाइजेज जो है वो सिर्फ पेड स्टूडेंट्स के लिए नहीं रखता, मैं यूट्यूब पर भी अपलोड कर देता हूँ तो वो सारे स्टूडेंट्स देख सकते हैं। लेकिन मैं ये बोल के पढ़ाता हूँ कि आप एक्सरसाइजेस के वीडियोस तभी देखें जब आपने चैप्टर्स पढ़ रखे हों। अगर चैप्टर्स ही नहीं पढ़ रखे हैं तो फिर एक्सरसाइजेस का वीडियो देखने का क्या मतलब है? किसी से भी पढ़ रखा हो, लेकिन पढ़ रखा हो। They feel that buying things, बहुत शानदार सेंटेंस है, बहुत शानदार। पहली बात तो ये याद करिए कि डिस्पेंस के साथ विद लगता है, पेपर में बहुत पूछा जाता है। डिस्पेंस विद मतलब फेंक देना, हटा देना, रिमूव कर देना, डिस्चार्ज कर देना, डिसमिस कर देना, सेवाओं से बर्खास्त कर देना, डिस्पेंस विद होता है। विद जरूर लगता है। दे फील, उनको लगता है दैट की, बहुत शानदार सेंटेंस है सर, बहुत शानदार। आज की क्लास में पता नहीं ऐसा सेंटेंस अभी तक था कि नहीं था, इसके आसपास तो था, लेकिन हूबहू यही बात पूछी गई, पता नहीं। अगर नया होगा तो इसको आगे अभी और अप्लाई करेंगे हम। दैट, देखिए दैट आया, कंजंक्शन आ गया, एक नया सेंटेंस आ गया। दैट की हिंदी की है, एक नया सेंटेंस आ गया सर, नया सेंटेंस आ गया तो ये बन गया सब्जेक्ट। क्या बन गया? सब्जेक्ट। ये जो dispense with verb, dispense verb है, इसका सब्जेक्ट क्या है? बाइंग थिंग्स। लेकिन, लेकिन एक बात अभी सुनिए, इसका सब्जेक्ट बाइंग थिंग्स है, फाइन, लेकिन इसका ओरिजिनल सब्जेक्ट बाइंग है, जीरंड ओरिजिनल सब्जेक्ट। और जीरंड हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट होता है, तभी तो स्मोकिंग इज लगता है, रीडिंग इज लगता है, सीइंग इज, स्विमिंग इज, ये लगता है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का रूल बोलता है कि अगर सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो मेन वर्ब में एस ई एस लगाया जाना चाहिए, तो फिर डिस्पेंस जो लिखा उसे डिस्पेंसेस कर देना चाहिए। ध्यान से देखिए, इसके ठीक पहले थिंग्स लिखा, थिंग्स प्लूरल है, फिर भी ये वर्ब थिंग्स की है ही नहीं, तो बाइंग की है। तो जब बाइंग सब्जेक्ट है तो बाइंग जीरंड है, और जीरंड जब सब्जेक्ट है तो वो सिंगुलर है सर, और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ प्रेजेंट इंडेफिनिट में मेन वर्ब में एस ई एस लगता है। हिंदी है, उनको लगता है कि चीजों को खरीद लेने से उनको बनाने की जो आवश्यकता है वो खत्म हो जाती है। किसकी वजह से? खरीदने की वजह से। किसकी वजह से? चीजों की वजह से नहीं, उन्हें खरीद लेने की वजह से, उन्हें खरीदने की वजह से। तो जीरंड है सब्जेक्ट। बहुत बढ़िया सेंटेंस, बहुत ही बढ़िया सेंटेंस। हाँ, मैं झूठ मूठ का ढिंढोरा नहीं पीट रहा सर, पीछे के सेंटेंसेस में तमाम जगह मैंने नहीं कहा बहुत बढ़िया, जबकि थे वो भी बहुत बढ़िया, पर चूंकि वो रूल बेस्ड थे तो मैंने ये नहीं कहा बहुत बढ़िया है। लुक फॉरवर्ड टू के सेंटेंसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन बहुत पेपर में पूछे जाते हैं, लेकिन वो हो भी जाते हैं ना तुरंत, तो मैं उनको लेकर के नहीं ढिंढोरा पीट रहा कि बहुत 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 बहुत, ऐसा कुछ नहीं बोल रहा। ये अच्छा सेंटेंस, ये देखिए वर्ब है, जब ये वर्ब है तो वर्ब के पहले आ गया सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट में वर्ब आएगी तो जीरंड बनेगी ना sir, L Y I N G lying हो, यही रूल, यही होना है। लिखा है कि आपने शपथ ले रखी हो और आप शपथ, अ, का हिस्सा हैं, उसके बावजूद भी आप जो है अगर झूठ बोलते हैं तो ये पाप है सर। आपने प्रण दे रखा हो, कसम खा रखी हो, कसम खाने के बावजूद भी, कसम से बंधे होने पर भी झूठ बोलना, झूठ बोलना एक पाप है, झूठ बोलना एक पाप है। Gerund is a sin. Careful listening, बहुत बढ़िया सेंटेंस है, बहुत बढ़िया। इसमें तो बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, वो सोचते हैं कि ये सेंटेंस तो आ, ये एडवर्ब का है। कैसे? स्टूडेंट सोच लेगा कि लिसनिंग वर्ब है, लिसनिंग वर्ब है, अब वर्ब की तारीफ एडवर्ब करेगा तो केयरफुल की जगह वो सोचेगा केयरफुली हो जाना चाहिए। <laughs> हाँ, केयरफुली। ये सेंटेंस एक स्टूडेंट के द्वारा ग्रुप पे पोस्ट किया गया था, तमाम स्टूडेंट्स ने इसे गलत आंसर किया, फिर मैंने उसको सही आंसर बताया, तब मुझे समझ में आया कि ये बढ़िया सेंटेंस है, मुझे इसे शामिल कर लेना चाहिए। ये वर्ब है ही नहीं सर, ये टिपिकल वर्ब, पार्टिसिपल वाली वर्ब, रहा रही रहे वाली वर्ब है ही नहीं कि जिसकी तारीफ एडवर्ब करेगा। नहीं नहीं सर, ये नाउन है सर, ये नाउन है, ये जीरंड है। हाँ, नाउन जीरंड में कैसे इतने विश्वास से कहता हूं? आप हिंदी निकालिए, आप हिंदी निकालोगे तो सुनना आएगा, तो जब सुनना आएगा तो शक्ल के आधार पे क्यों कह रहे हो भैया कौन क्या है? अकल के आधार पे कहो। जब लिसनिंग का मतलब है सुन रहा रही रह नहीं है तो वर्ब क्यों मानोगे? नाउन ही तो मानोगे। तो सुनना, ये लिखा है कि दूसरों के ओपिनियंस को ढंग से सुनना, अच्छे से सुनना बहुत आवश्यक है। ये देखिए वर्ब भी आई, मैंने अभी कुछ देर पहले बताया कि उधर वर्ब आई हो तो पीछे सब्जेक्ट माना जाएगा, सब्जेक्ट में आई हुई वर्ब जीरंड बनती है, तो ये जीरंड बनी है सर। जब ये जीरंड है तो नाउन है, नाउन है तो तारीफ एडजेक्टिव करेगा। और अब एक आखिरी बात, वो ये कि अगर इस वर्ब का सब्जेक्ट ओपिनियंस है तो ये ठीक है, अगर अदर्स है तो भी ये ठीक है, पर अगर लिसनिंग है तो ये भाई गलत है और इसे इज होना चाहिए। और यही सच है, वर्ब जो आर है वो लिसनिंग की है। कैसे? दूसरों के विचारों को ढंग से सुनना आवश्यक है। अगर आप एक स्पीकर बनना चाहते हैं, दूसरों के विचारों को सुनना बड़ा आवश्यक है। क्या आवश्यक है? विचारों को सुनना। क्या आवश्यक है? सुनना। क्या? सुनना। तो सुनना सब्जेक्ट है, जीरंड सब्जेक्ट है। The act was promulgated. Promulgate का मतलब होता है लागू करना। क्या मतलब होता है प्रोमलगेट का? लागू करना। विद अ व्यू टू, अभी पीछे पढ़ाया कि विद अ व्यू टू के बाद जीरंड आता है, जीरंड आता है, ये देखिए जीरंड हो जाएगा। अरे ये तो जीरंड है पहले से ही, तो क्या सेंटेंस सही है? नहीं। आगे बढ़िए। इंक्रीजिंग टैक्स कंप्लायंस के बाद क्या लिखा है? एंड। अब वो रूल लगेगा कि एंड के पहले अगर जीरंड है तो एंड के बाद भी वर्ब आने पर जीरंड बनाइए। जब विद अ व्यू टू ने इसे जीरंड किया तो एंड के बाद जब फिर से वर्ब या तो आए ना, और अगर आई है तो फिर इसे भी जीरंड ही हो जाना चाहिए, सिंप्लीफाइंग हो जाए। हिंदी लिखी है कि इस एक्ट को इसलिए लागू किया गया ताकि टैक्स कंप्लायंस को इंक्रीज किया जाए। टैक्स टैक्स कंप्लायंस का मतलब है कि ज़्यादा से ज़्यादा संस्थाएं, व्यक्तिगत लोग टैक्स जमा करें, और साथ ही साथ टैक्स सिस्टम की व्यवस्था को सरल बनाना भी है इसका उद्देश्य। 28, 29 and 30। Loan waivers have so far, loan waivers का मतलब होता है कर्ज माफी। सो फार मतलब अभी तक, जो कर्ज माफी है इससे अभी तक सिर्फ क्या हुआ है, जो रियल प्रॉब्लम्स हैं वो और ज्यादा बढ़ी ही हैं, कॉम्प्लिकेटेड हो गई हैं, वो रियल प्रॉब्लम जो फार्मर्स फेस करते हैं। सिंपल सा रूल है कि एंड अप के बाद जीरंड आता है, तो कॉम्प्लिकेटिंग जीरंड है। एक रूल ये भी है कि उसके बीच में बाई या कुछ भी नहीं आना चाहिए। रूल है कि एंड अप के बाद जीरंड आता है, सीधे आता है, बीच में कुछ कूदता नहीं है कि in end up in, end up by, end up with, ये सब नहीं, सीधे जीरंड लगाना आपको। तो लोन वेवर्स ने अभी तक सिर्फ यही किया है कि किसान जिन समस्याओं से जूझ रहे होते हैं या जूझते आ रहे हैं उन्हें और बढ़ाया ही है। The government is committed to, simple सा फॉर्मूला है, कमिटेड टू मतलब वचनबद्ध होना, कमिटेड टू के बाद जीरंड आता है, तो जीरंड आया है। अपहोल्ड करने का मतलब होता है समर्थन करना, द रूल ऑफ लॉ। सरकार प्रतिबद्ध है कि देश में कानून का शासन ही चले। सरकार देश में कानून का शासन चलाने के लिए, कानून व्यवस्था को मजबूत करने करने के लिए प्रतिबद्ध है। एंड बस यही मात खा गया इंडिया। इतना तो पढ़ा कि कमिटेड टू के बाद जीरंड आता है, ये भूल गए कि एंड से कुछ और भी बोला जा रहा है। And the rule is very simple, अगर एंड के पहले की चीजें जिस शक्ल में है, एंड के बाद भी चीजें उसी शक्ल में होनी चाहिए। एडॉप्ट के जगह एडॉप्ट के जगह एडॉप्टिंग हो जाना चाहिए, एडॉप्टिंग हो जाना चाहिए। Behaving in a calm and serious way, ये देखिए, even in a difficult situation make, ये देखिएगा ध्यान से, ये देखिए वर्ब है, और जब ये वर्ब है तो बिहेविंग से लेकर के सिचुएशन तक ये सब का सब सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट है, ये वर्ब है। Behaving in a calm and serious way even in difficult situation, ये सब्जेक्ट है, और इसका ओरिजिनल सब्जेक्ट है बिहेविंग। और बिहेविंग अगर सब्जेक्ट है यानी कि जीरंड सब्जेक्ट है तो मेन वर्ब में एस ई एस भी तो लगेगा यहाँ पर, तो मेक्स हो जाएगा। यही इसकी एरर है, मेक गलत है, मेक्स होना चाहिए। आप जानोगे कैसे, हिंदी निकालिए। कहा जा रहा है कि शांतिपूर्वक पेश आना, गंभीरता से पेश आना, यहाँ तक कि परिस्थितियां विपरीत हों तब भी गंभीर बने रहना, तब भी समझदारी से पेश आना, इसी वजह से लोग आपका सम्मान करते हैं। विषम परिस्थितियों में भी धैर्य ना खोने की वजह से लोग आपका सम्मान करते हैं, ढंग से पेश आने की वजह से। 31, 32, When I saw the beggar in such a pitiable condition, जब मैंने उस भिखारी को बड़ी ही दयनीय स्थिति में देखा। पिटिएबल मतलब मिजरेबल, दयनीय कहते हैं हिंदी में। जब मैंने उस भिखारी को दयनीय स्थिति में देखा, I could not help, भूल गए आप, अभी पढ़ाया, could not help, can not help के बाद जीरंड आता है, तो टू क्राई की जगह क्या हो जाना चाहिए सर, क्राइंग हो जाना चाहिए। 32, because of the unnecessary increase in the service charge, लिखा जा रहा है कि सर्विस चार्ज में बेतुका बदलाव किया गया है, बेवजह सर्विस चार्ज को इंक्रीज कर दिया गया है। द कंपनी रिस्क, कितना बढ़िया सेंटेंस, आप जानते ही नहीं सर, गूगल जाके करिएगा, रिस्क के बाद वर्ब अगर आए तो फिर जीरंड नहीं बनाइएगा sir. I can't risk investing all my money in share market, I can't risk investing, gerund आएगा सर। तो लूजिंग तो ठीक है लेकिन ऑफ गलत है सर, सीधे जीरंड आता है। ये रिस्क वर्ड जो है, मैंने जो आपसे आपसे पीछे कहा था कि टेलीग्राम चैनल पे जाइएगा, एक पीडीएफ पड़ा हुआ words and phrases followed by gerund, दो हिस्सों में वो लिस्ट है, उसी में ही मैंने इसको बताया भी है सर, रिस्क वर्ड भी है उसमें। 33, 34, 35, I do not mind, नियम के मुताबिक माइंड के बाद सीधे जीरंड आता है, बीच में इन विन नहीं लगता सर। आपका मन करेगा लगाने, बिल्कुल करेगा, लेकिन लगाना नहीं होता। I don't mind doing rehearsals until I get the perfect act. कोई कह रहा है मुझे रिहर्सल्स करने में कोई दिक्कत नहीं तब तक जब तक मुझे परफेक्ट एक्ट नहीं मिल जाता। 10 रीटेक लेने हो, 15 टेक लेने हो, मैं 15 टेक ले लूंगा, लेकिन मुझे बेस्ट एक्ट चाहिए, परफेक्ट एक्ट चाहिए। माइंड के बाद सीधे जीरंड आता है। For any player, 34, for any player, किसी भी खिलाड़ी के लिए, play for his country is, बुद्धि हो तो लगाओ, इज वर्ब है, जब ये वर्ब है तो ये सब्जेक्ट हुआ, सब्जेक्ट में वर्ब फंस गई भैया, जीरंड बना दो, सब्जेक्ट में वर्ब फंस गई भाई, जीरंड बनाओ। लिखा है किसी भी खिलाड़ी के लिए अपने देश के लिए खेलना किसी भी अवार्ड से बड़ा, देश के लिए खेलना किसी भी अवार्ड से बड़ी बात, खेलना। In India political leaders are usually busy, Bharat में जो राजनेता लोग हैं प्राय बिजी रहते हैं। बिजी किस काम में? सब बिजी के बाद भी सीधे जीरंड आता है, सुन रहे हैं ना, जैसे माइंड के बाद सीधे जीरंड आता है, वैसे बिजी के बाद भी सीधे जीरंड आता है। हिंदुस्तान में नेताओं के पास एक ही काम है, एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप लगाना, इसी में दिन काटते रहते हैं, इसी में बिजी रहते हैं। 36, 37, 38, धीरे धीरे हम एंड की तरफ बढ़ रहे हैं। अब 36 टोटल में फोर सेंटेंसेस हैं। When Reema came to India she had to get used to. मालूम होना चाहिए कि बी यूज्ड टू या गेट यूज्ड टू के बाद जीरंड आता है सर। Short Videos में जाइएगा तो मैंने वहां पर used to versus be used to, get used to पढ़ाया है। कहाँ यूज टू लगता है, कहाँ बी यूज टू या गेट यूज टू लगता है, सब बताया। और जीरंड वाली कहानी भी बताई है, इन्फिनेटिव वाली कहानी भी बताई है। तो गेट यूज टू, टू रहेगा, टू नहीं जाएगा। ड्राइव सीधे क्या हो जाएगा, ड्राइविंग, टू कहीं नहीं जाएगा, ड्राइव ड्राइविंग हो जाएगा। Before translating the sentence word for word, कहीं याद कर लीजिएगा कि हम आप बोलते हैं वर्ड बाय वर्ड, लेकिन ये वर्ड बाय वर्ड नहीं होता, वर्ड फॉर वर्ड होता है। लिखा जा रहा है किसी भी सेंटेंस को वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेट करने, करने से पहले सब बिफोर प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के वर्ब के बाद वर्ब आने पर उसे जीरंड बनाते हैं, वही बनाया गया। बिफोर प्रेपोजिशन है यहां पर, यहां पर, और प्रेपोजिशन के बाद वर्ब आने पर उसे जीरंड बनाते हैं, वही बनाया गया। किसी भी सेंटेंस को वर्ड फॉर वर्ड ट्रांसलेट करने से पहले यह आवश्यक है, इट इज वर्थ, भूल गए क्या आप, अभी पीछे पढ़ाया, वर्थ के बाद जीरंड आता है। तो ये जो टू आस्क है, इस टू आस्क पूरे की जगह आस्किंग करिए, टू हटा दीजिएगा, वर्थ आस्किंग हो जाएगा। Most of us are not aware of the fact, बहुत बढ़िया सेंटेंसेस है, बहुत बढ़िया। सर आप यूं समझिए मैं फिजूल के सेंटेंसेस क्यों कराऊंगा, अगर फिजूल के करा रहा होता अब तक ओवर हो गया होता। कठिन सेंटेंसेस करा रहा हूँ, रूल बेस्ड सेंटेंसेस की संख्या कुछ कम ही रखी है मैंने। हाँ, most of us are not aware, हम में से तमाम लोग इस बात को नहीं जानते। दैट, ये देखिए दैट आ गया ना कि क्लॉज, एक नया सेंटेंस बन गया, नया सेंटेंस, और नया सेंटेंस का सब्जेक्ट यहां तक है क्योंकि ये तो वर्ब है, तो ये हिस्सा सब्जेक्ट है। Eating some varieties of mushrooms, अगर ये रिजल्ट मशरूम्स की वर्ब है या वैरायटीज की वर्ब है तो वैरायटीज और मशरूम्स तो प्लूरल है, रिजल्ट में एस ई एस नहीं लगेगा। पर अगर ये रिजल्ट ईटिंग की वर्ब है तो फिर ये रिजल्ट ना हो करके क्या होगा, रिजल्ट्स होगा, और यही सच है सर। ईटिंग है सब्जेक्ट, कैसे? हम में से तमाम लोग नहीं जानते कि मशरूम्स की कुछ वैरायटीज को खाने से मौत भी हो सकती है। मशरूम्स की कुछ वैरायटीज को खाने से मौत हो सकती, किससे? खाने से मौत हो सकती, मशरूम से या वैरायटीज से नहीं, उनको खाने से मौत हो सकती, खाने से, यानी कि सब्जेक्ट हमारा ईटिंग, और ईटिंग जीरंड है, जीरंड सिंगुलर सब्जेक्ट है, मेन वर्ब में एस ई एस लगेगा। कितनी कोशिश मैंने करी, मशरूम को भी एस के साथ लगाया, समझ रहे? पेपर के जैसे मैं भी आपको बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रहा हूं, इन्हीं बातों को समझना आपको। 39 एंड 40 लास्ट टू सेंटेंसेस हैं, देख लीजिए, अच्छा लगे तो बताइएगा भाई, अप्रिशिएट करिएगा। यूट्यूब पे जो लोग देख रहे हैं वो वहां पर कमेंट कर सकते हैं। Some members of the committee were against use. Sir against preposition है, प्रेपोजिशन के बाद वर्ब आई है तो ऐसे नहीं आएंगे सर, यूजिंग आए वर्ब। हाँ अभी पीछे बताया अगर यूज को हम नाउन मान लें तो यूज रहने दे, फिर यूज ऑफ लगा दीजिएगा, या तो ऐसे लिखिए were against using the club members money, using the club members money, या use of the club members money. Against preposition, for preposition है तो अगेंस्ट भी preposition. Our manager does not mind, ये देखिए माइंड के बाद जीरंड आता है तो टू पे की जगह पर आपको क्या कर देना चाहिए, पेइंग कर देना चाहिए। ठीक, सेशन ओवर हो जाता है, मुझे लगता है आपको जरूर समझ में आया होगा। थक गया हूं मैं थोड़ा थोड़ा, चलिए वाइंड अप करते हैं। Thank you so much, bye bye, take care. और हाँ, सारे ही सेशन, सारे ही चैप्टर्स जो ग्रामर के हैं सबको मैंने रिकॉर्ड कर रखा है, सबको, सब, सबके जो सेशंस हैं क्वेश्चंस के, सब पेड स्टूडेंट्स के साथ साथ यूट्यूबर्स के लिए, यूट्यूब पे जो स्टूडेंट्स देखते हैं उनके लिए भी हैं। बस यूट्यूब के स्टूडेंट्स के लिए ये आवश्यक है कि वो एक बार पढ़ रखे हों सब कुछ, चाहे मेरे से या किसी और से, तब समझ में आएगा। चलिए अभी के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर। दम लगा के पढ़ते रहिए। मेरा नंबर आप सबके पास है ही, ये नंबर है, कोई भी डाउट होता, कोई भी क्वेरी होती, तुरंत आप इस पर व्हाट्सएप करिए, मैं समय निकाल के ज़रूर आंसर करूँगा। Bye bye, take care.